Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. इस वीडियो में हम लोग सिनोनिम का Part-3 डिस्कस करने जा रहे हैं और इस सिनोनिम की सीरीज़ का जो Part-1 है और Part-2 है वो हम आगे वाले वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हम Part-3 डिस्कस करेंगे इसका। तो बिना देरी किए हुए हम लोग अपने इस पार्ट को आगे कंटिन्यू करते हैं। देखिए, जो पहला वर्ड दिया है आपको वो दिया गया है प्रोग्नोसिस। प्रोग्नोसिस का मतलब होता है पूर्व धारणा, मतलब प्रिडिक्शन। पहले ही हम प्रिडिक्शन बना लें, पहले ही हम गैस कर लें कि कोई भी ट्रीटमेंट है उस ट्रीटमेंट का आउटकम क्या होगा, मतलब उस पर्टिकुलर ट्रीटमेंट का आगे रिजल्ट क्या होगा, मतलब to predict that what will be the outcome of that particular treatment. इस चीज को बोलेंगे हम लोग प्रोग्नोसिस। तो प्रोग्नोसिस का यहाँ जो ऑप्शंस दिए हैं उनमें से सही जो सिनोनिम होगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी फॉरकास्ट। फॉरकास्ट का मतलब भी होता है प्रिडिक्शन कि आगे क्या होने वाला है, आगे क्या रिजल्ट होगा। तो प्रोग्नोसिस इसका सिनोनिम होगा फॉरकास्ट। जो दूसरे वर्ड्स दिए हैं उनके भी हम मीनिंग देख लेते हैं। देखिए, ऑप्शन ए दिया है आपको डायग्नोसिस। डायग्नोसिस का मतलब होता है कि कोई भी प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना और आइडेंटिफाई करने के बाद उसको नाम देना, मतलब to identify the problem and then to give it a name, इसको हम बोलेंगे डायग्नोसिस। तो ये हो गया डायग्नोसिस का meaning. Then option C is preface. Preface का मतलब होता है an introduction of a book. किसी भी बुक का इंट्रोडक्शन, परिचय, प्रस्तावना, इसे हम बोलेंगे preface. Then option D is identity. Identity means पहचान, the quality that makes someone different from others. ऐसी पहचान, ऐसी क्वालिटी जो एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति से अलग बनाती हो, इसे हम बोलेंगे आइडेंटिटी। तो मैंने आपको जो चार वर्ड्स दिए हैं उन चार वर्ड्स के मीनिंग बता दिए और हमें ये भी पता चल गया कि जो हमारा वर्ड है प्रोग्नोसिस उसका सही सिनोनिम हो जाएगा option B forecast, which means prediction that what will be the outcome of a problem. I hope आपको प्रोग्नोसिस का मीनिंग क्लियर है, सिनोनिम क्लियर है। अगला वर्ड देखते हैं हम अपना। Next word is dessert. Dessert का मतलब होता है a sweet dish that is eaten at the end of a meal. मतलब खाने के बाद जब हम कोई मिठाई खाते हैं, कोई स्वीट डिश खाते हैं, उसको हम बोलेंगे डेजर्ट। तो इसका जो सिनोनिम हो जाएगा, सिनोनिम हो जाएगा ऑप्शन सी स्वीट डिश, मतलब मिठाई। अब जो दूसरे वर्ड्स दिए हैं, दूसरे वर्ड्स के भी हम मीनिंग जान लेते हैं। The first option is wasteland.
वेस्टलैंड का मतलब होता है an area of land that is unused and has become barren. मतलब कोई भी लैंड है, जमीन है, जमीन का वो भाग जिसको हम यूज़ नहीं कर रहे हैं, जो कि अनयूज्ड है और वो हम यूज़ नहीं कर रहे हैं, इसकी वजह से वो कैसा हो गया है, वो हो गया है बैरन, मतलब वो बंजर हो गया है। तो बंजर भूमि, इसे हम बोलेंगे wasteland. Then option B is abandon. Abandon का मतलब होता है to cease to support someone, किसी पर्सन को सपोर्ट करना बंद कर देना, उसे छोड़ देना, इसे ही हम बोलेंगे abandon. Then option D is broth. Broth का मतलब होता है a soup consisting of meat and vegetable. मतलब कोई भी सूप है, वो सूप के अंदर मीट है और वेजिटेबल है और उसको जनरली हम स्टॉक में बनाते हैं। हिंदी में इसे बोलेंगे शोरबा। तो ब्रोथ मीन्स शोरबा, एक सूप जिसके अंदर मीट और वेजिटेबल्स है। आई होप आपको ब्रोथ का भी मीनिंग क्लियर है। और जो हमारा वर्ड दिया है dessert, which means a sweet dish that is eaten at the end of a meal, उसका सिनोनिम हो जाएगा ऑप्शन सी स्वीट डिश, मतलब मिठाई। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हम। नेक्स्ट वर्ड है हमारा नेव। नेव का मतलब होता है अ डिसऑनेस्ट मैन, मतलब बेईमान व्यक्ति। अब इसका जो सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी स्कॉन्ड्रल। स्कॉन्ड्रल का मतलब भी होता है बेईमान या फिर डिसऑनेस्ट पर्सन, व्यक्ति। अब जो ऑप्शंस दिए हैं दूसरे, उनके भी हम मीनिंग देख लेते हैं। First option is emperor. Emperor का मतलब होता है किंग, रूलर, सम्राट। Then option B is enchanter. Enchanter का मतलब होता है मैजिशियन, विजार्ड, जादूगर। Then option C is soldier. Soldier का मतलब होता है फाइटर, फौजी। तो जो दूसरे वर्ड्स दिए हैं, इन सारे वर्ड्स के भी मीनिंग मैंने आपको बता दिए हैं। प्लस जो हमारा वर्ड है knave, which means a dishonest man, एक बेईमान व्यक्ति, उसका सही सिनोनिम हो जाएगा option D, that is scoundrel. आइए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हम अपना। नेक्स्ट वर्ड है हमारा कैंडिड। कैंडिड का मतलब होता है स्ट्रेट फॉरवर्ड, मतलब डायरेक्ट, या फिर वो पर्सन जो कि ओपनली चीज़ों को बोल दे, जो डायरेक्टली चीज़ों को बोल दे, स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जो बहुत ज़्यादा। तो जो ऑप्शंस दिए हैं उन ऑप्शंस में से इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फ्रैंक। फ्रैंक का मतलब भी होता है कि डायरेक्टली जो चीज़ों को बोल दे, जो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो, जो ओपन हो। और जो दूसरे ऑप्शंस दिए हैं उनके भी हम मीनिंग जान लेते हैं। The very first option is over confident. Over confident का मतलब होता है एक्सेसिवली कॉन्फिडेंट, मतलब अति आत्मविश्वासी, जो बहुत ज़्यादा आत्मविश्वासी हो, एक्सेसिवली कॉन्फिडेंट, यही मतलब होगा ओवर कॉन्फिडेंट का। देन ऑप्शन बी फ्रैंक, इसका मीनिंग तो मैंने आपको बता ही दिया है। Option C is arrogant. Arrogant का मतलब होता है अहंकारी, घमंडी, अभिमानी। एरोगेंट का मीनिंग क्लियर है। Then option D is careless. Careless means reckless, लापरवाह। तो चारों जो वर्ड्स हैं, इन चारों वर्ड्स के मैंने आपको मीनिंग बताए और मैंने बताया कि जो आपको वर्ड दिया है कैंडिड, उसका सिनोनिम हो जाएगा ऑप्शन बी फ्रैंक, मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड हो, जो डायरेक्ट हो, ओपन हो। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हम अपना।
Next word is pious. Pious का मतलब होता है रिलीजियस, धार्मिक, सेक्रेड, होली। ये सारे जो हैं, ये सारे वर्ड्स हो जाएंगे पायस के सिनोनिम, मींस रिलीजियस हो जो, धार्मिक हो, सेक्रेड, होली। अब जो दूसरे वर्ड्स दिए हैं उन दूसरे वर्ड्स के हम मीनिंग देखते हैं। Second word is sympathetic. Sympathetic का मतलब होता है एक्सप्रेसिंग सिंपैथी, सहानुभूति जताना, यही मतलब है सिंपैथेटिक का। Then option C is afraid. Afraid का मतलब होता है फीलिंग फियर और एंजाइटी, मतलब डर या फिर भय। Then option D is faithful. Faithful का मतलब होता है लॉयल, मतलब ईमानदार, विश्वसनीय, तो फेथफुल का मतलब लॉयल। तो आई होप जो चारों वर्ड्स दिए हैं उन चारों वर्ड्स के आपको मीनिंग क्लियर है। और जो हमारा वर्ड है pious, which means sacred, which means religious, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रिलीजियस। तो पायस का सिनोनिम हो जाएगा option A religious. I hope आपको इस वर्ड का भी सिनोनिम क्लियर है, प्लस जो दूसरे वर्ड्स दिए हैं उनके मीनिंग भी क्लियर है। तो आज हमने कुछ वर्ड्स डिस्कस किए, उनके सिनोनिम्स डिस्कस किए। देखिए ये जो वर्ड्स आज हमने डिस्कस किए हैं ये आपके एग्जाम में पहले पूछे जा चुके हैं। तो आई होप कि ये जितने भी वर्ड्स हैं इनके मीनिंग क्लियर हैं, इनके सिनोनिम क्लियर हैं। आगे और भी अच्छे अच्छे सिनोनिम्स को डिस्कस करेंगे, अपनी वोकेबलरी को इन्हांस करेंगे। तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.